हेलो दोस्तों, तो आप लोगों का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। हम हम लोग ने पिछली वीडियो में क्लास एट्थ के चैप्टर सेवनटीन के सेवनटीन एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर फोर को हम लोगों ने पूरी तरह से सॉल्व कर लिया था। इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारी इस वीडियो में। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कह रहा है construct a quadrilateral P Q R S. हमें एक quadrilateral P Q R S बनाना है जिसमें क्यू आर है, जो क्यू आर है seven point five centimetre, P R है पी एस के बराबर है जो कि सिक्स सेंटीमीटर है, R S five centimetre and Q S जो है वो ten centimetre. Measure of fourth side, एक quadrilateral बनाना है और फोर्थ साइड का मेजर निकालना है। तो सबसे पहले जो गिवन है उसे हम लोग नोट कर लेते हैं। हम लोगों ने जो गिवन था उसे नोट कर लिया है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। जो क्यू आर है वो 7.5 सेंटीमीटर है, स्केल की मदद से हम लोग Q R 7.5 centimetre draw कर लेते हैं। 7.5 centimetre Q R line segment draw कर लेते हैं। यहाँ से जीरो से स्टार्ट करेंगे और 7.5 यहाँ से 7.5 हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं, इसका नेम दे देते हैं क्यू एंड आर. नेम दे देने के पास जो पी आर है इसमें तो हमें पी नहीं नज़र आ रहा है, तो आर पी हम लोग लेट कर सकते हैं। जो आर पी है वो पी एस, जहाँ ये पी आएगा पी एस, एस का इधर रहेगा, वो दोनों का मेजर सिक्स सेंटीमीटर गिवन है। और जो आर एस है, आर एस इधर जो आएगा वो फाइव सेंटीमीटर है, मान लीजिए डायगोनल। और जो क्यू एस है, जो क्यू एस इधर का डायगोनल है वो टेन सेंटीमीटर आएगा। तो बस चलिए दोस्तों, इन्हीं चीज़ों से हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जो क्यू एस है सबसे पहले उसे टेन सेंटीमीटर ड्रॉ कर लेते हैं। Q S ten centimetre draw कर लेते हैं, टेन सेंटीमीटर ड्रॉ कर लेते हैं। जो क्यू एस है वो टेन सेंटीमीटर है, तो उसे सबसे पहले हम लोग मेजर कर लेते हैं क्यू एस को इधर से और उसे ड्रॉ करेंगे। क्यू एस टेन सेंटीमीटर, इसे बड़ा कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा बड़ा बनेगा फिगर, ये फिगर थोड़ा बड़ा बनने वाला है दोस्तों। चलिए फाइनली टेन सेंटीमीटर मेजर कर लिया है, तो ये क्यू पॉइंट पर रखते हैं और ये कट करने की कोशिश करते हैं। इधर कट करेगा कहीं, इस तरफ रखते हैं और इधर कहीं कट करने की कोशिश करते हैं। ये बहुत ही लंबा फिगर बनने वाला है, तो इसे हम लोग इधर कट कर लेते हैं। इधर कट करने के बाद हम लोग आर आर एस कट करने की कोशिश करते हैं। आर एस इसी आर को कट करेगा तो आर एस का मेजर फाइव सेंटीमीटर है, इसे तो हम लोग छोटा कर लेते हैं फाइव सेंटीमीटर के बराबर थोड़ा सा। तो इसे हम लोग फाइव सेंटीमीटर मेजर कर चुके हैं। तो चलिए यहाँ से आर एस कट कर देते हैं। आर पॉइंट पे रखने के बाद इधर ये जो आर एस कट हुआ है ये, इसका मतलब हम लोग का जो एस पॉइंट है यहाँ पर है, तो इसका नेम दे देते हैं एस। इसका नेम देने के बाद हम इसे क्यू आर और आर एस से मीट करा देते हैं। सिंपली बस मीट करा देना है। तो ये हम लोग का मीट हो चुका है और आर एस को भी मीट करा देते हैं। तो हम लोग ने फाइनली मीट करा दिया, इसका लिख देते हैं टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर। फिर इसके बाद जो हमें जो पी आर है वो गिवन है, पी का इधर होगा, पी, पी आर जो है P R equal to S P, S P के बराबर है। तो P R equal to S P है जो कि सिक्स सेंटीमीटर। एस से इधर कहीं एक आर्क ड्रा करते हैं सिक्स सेंटीमीटर का, इसे हम लोग मेजर कर लेंगे। तो हम लोग इस नीडल को एस पे रखेंगे और इधर कहीं पी, पी कट करने को ड्रा करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो ड्रॉ हो रहा है ये आर्क ड्रॉ कर लेंगे और जो एस पी है वो पी आर के बराबर है, तो आर पर रखेंगे। ये जो पॉइंट कट होगा उसे हम पी बोलेंगे। इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। तो इसे हम लोग ने ड्रॉ कर लिया है। फिर यहाँ पर आर पर रखेंगे और इसे कट करने की कोशिश करते हैं। ये जो कट हो रहा है ये पॉइंट पी है, जो कट हो रहा है ये पी है, तो इसका हम लोग नेम दे देते हैं पी। नेम देने के बाद सिंपली इसे क्यू से और एस से मीट करा देना है। फिर इसके बाद हम लोग का quadrilateral बन जाएगा। क्यू से फिर इसके बाद एस से मीट करा देते हैं। मीट कराने के बाद ये जो फिगर बना है बहुत ही मेहनत से बना है, ये, ये quadrilateral फॉर्म होगा और हमें साइड भी निकालना है इसका। तो हम पहले जो गिवन है वो लिख लेते हैं, S R, S R, S R, S R. पहले हम लोग क्यू आर मालूम है और पी आर, पी आर इसे हम लोग को लिखने की ज़रूरत नहीं है, पी एस लिख लेते हैं सिक्स सेंटीमीटर। और ये जो Q P, Q P, Q P नहीं है और तीनों साइड अब पता है। और हमें क्वेश्चन में बोला गया था पी क्यू निकालने के लिए, तो पी क्यू हम लोग का फॉर्म्ड हो गया। बस सिंपली इसे मेजर कर के लिख देंगे कि यही हम लोग का आंसर हो जाएगा। ये जो आंसर है वो लगभग five, four point six centimetre आ रहा है। तो हम लिख देंगे क्यू, जो पी क्यू बराबर फोर पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर अप्रॉक्स, यही हम लोग का आंसर होगा। आंसर। थैंक यू गाइज, आशा करता हूँ आप लोग समझ में आएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।